लड़की सात छत्तीसगढ़ स्कूल में भाई द्वारा यौन उत्पीड़न किया गया। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में सात वर्षीय लड़की के परिवार ने आरोप लगाया है कि पिछले हफ्ते उसके स्कूल में यौन उत्पीड़न किया गया था। हालांकि पुलिस ने शिकायत दर्ज की है और स्कूल से सीसीटीवी फुटेज की जांच कर रही है, लेकिन कोई गिरफ्तारी नहीं की गई है। पुलिस स्कूल से सीसीटीवी फुटेज की जांच। मां ने देखा कि लड़की के अंडरवियर गायब थे, खून भी देखा। छत्तीसगढ़ बाल अधिकार निकाय ने लड़की और स्कूल कार्यकर्ता से बात की है। परिवार कहता है कि जब लड़की अपने नए स्कूल में अपने पहले दिन घर लौट आई तो मां ने देखा कि बच्चे के अंडरवियर गायब थे और अपने निजी हिस्सों में खून देख रहे थे। यह बुधवार को स्कूल में उनका पहला दिन था। वह स्कूल गई और हम उसे स्कूल में मिलना चाहती थी, लेकिन हमें ऐसा करने की इजाजत नहीं थी। स्कूल से लौटने के बाद उसके कपड़े बदलते समय मेरी पत्नी ने देखा, लड़की के पिता ने बताया। उसके निजी हिस्सों पर खून और वह अंडरगारमेंट नहीं पहन रही थी। लड़की ने अपने माता-पिता से कहा कि वह घटना के बारे में अपने शिक्षक को नहीं बता सकती थी क्योंकि शिक्षक चालू नहीं हुआ था। छत्तीसगढ़ के बाल अधिकार निकाय के प्रमुख ने लड़की और स्कूल में एक महिला कार्यकर्ता से बात की। बाल अधिकार आयोग ने कहा कि वे एक टीम बनाएंगे और जांच करेंगे। वह लड़की कह रही है कि भैय्या ने कथित तौर पर उसे छेड़छाड़ की थी। स्कूल के चोटी ने कहा कि उसने मूत्र पार करने के बाद बच्चे के अंडरवियर को फेंक दिया। बाल अधिकार आयोग के अध्यक्ष प्रभात दुबे ने बताया, कथित बाल यौन हमले की नवीनतम घटना देश के विभिन्न हिस्सों में बच्चों के बलात्कार और हत्याओं के मामलों में एक राष्ट्रव्यापी क्रोध के बीच आती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नाबालिगों के खिलाफ बलात्कार करने के लिए दोषी पाए गए लोगों के लिए मौत की सजा की सिफारिश करने पर चर्चा के लिए आज कैबिनेट की बैठक की अध्यक्षता कर रहे हैं।
Holding my savior to keep my heart upon a shelf. Do you remember the things we said, the things we felt?